आज हम एक बड़ा सा साड़ी कवर बनाएंगे। इसमें दस साड़ी कवर केस हैं। ये इतना बड़ा है और यहाँ पर हमने ये ट्रांसपेरेंट शीट लगाई है। ऐसे ये अंदर साड़ी रहेगी। और इस वीडियो में हम दो तरीके से पॉकेट्स बनाएंगे। ये ऐसे ऊपर की साइड में ट्रांसपेरेंट शीट जॉइन की है और ये नीचे की साइड में। ऐसे ये दस पॉकेट्स हैं। अगर आपको कभी ये बॉक्स में ही कुछ सामान रखना है, ड्रेसेस या साड़ी, तो आप इसमें भी रख सकते हैं। ये पॉकेट्स निकाल के रख सकते हैं। कहीं पर कुछ साड़ी लेके जाना है तो पॉकेट में भर के भी ये लेके जा सकते हैं। और ये पूरा सेट बनाने के लिए हमें तीन मीटर फैब्रिक लगा है और फैब्रिक का पन्ना सिक्सटी इंचेस है। यहाँ से हम देख सकते हैं कौन सी साड़ी है। ग्यारह इंच बाय अठारह इंच के दो फैब्रिक के पीसेस और दो लाइनिंग के पीसेस हम लेंगे। Nine inch by eleven inch की एक ट्रांसपेरेंट शीट, इसकी हाइट है ग्यारह इंच और इसकी विड्थ है नौ इंच। ये दो पीस हैं, इसमें से हम एक फैब्रिक और एक लाइनिंग का पीस हम लेंगे। ये लाइनिंग की सीधी साइड है और ये ट्रांसपेरेंट शीट हम दोनों के बीच में रखेंगे, फैब्रिक और लाइनिंग के बीच में। ये ग्यारह इंच की साइड है, इसे हमें यहाँ पर रखना है और हम सिलाई करेंगे। ये सिलाई होने के बाद हम लाइनिंग अंदर की तरफ करेंगे, इसे हमें करना है और इसके ऊपर हम यहाँ पर टॉप स्टिच करेंगे और तीनों साइड से यहाँ से यहाँ तक हम जोड़ देंगे फैब्रिक और लाइनिंग। इसे हमने एक साइड जॉइन की, इसके बाद हम दूसरी साइड जोड़ेंगे।
बैक साइड में ये लाइनिंग का पीस, ये लाइनिंग की सीधी साइड है, ये हम plastic sheet के बैक साइड में रखेंगे। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये सिलाई होने के बाद ये दोनों फैब्रिक और लाइनिंग हम सीधी साइड करेंगे और इसके ऊपर भी हमें वैसे ही टॉप स्टिच करना है और ये तीनों साइड हमें जोड़ना है। इसे हमने ये पार्ट जॉइन किया। 44 इंचेस की हम एक zipper लेंगे। ये हमें सीधी साइड ऐसे रखना है और यहाँ से यहाँ तक हम जोड़ देंगे। ये 44 इंचेस की हमने ज़िप ली थी, इतनी ज़िप एक्स्ट्रा है तो हम ये ज़िप पहले कट करेंगे। कटिंग होने के बाद हमें ये सिलाई अंदर की साइड में, नीचे की साइड में करना है और इसके ऊपर हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे ये प्लास्टिक के ऊपर कभी बहुत बार मशीन नहीं चलती है तो हम ये थोड़ा सा ऑयल हाथ में लेंगे और ये हम ऐसे यहाँ पर लगाएंगे प्लास्टिक के ऊपर और मशीन चलाएंगे तो इजीली मशीन चलती है। ऐसे हमने टॉप स्टिच किया और दोनों साइड से हमने एक एक runner डाला है। इसके बाद हम 12 इंचेस बाय 16 इंचेस का एक फैब्रिक का पीस लेंगे और एक लाइनिंग का पीस हम लेंगे। 12 इंचेस इसकी हाइट है और 16 इंचेस इसकी विड्थ है। ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे, सीधी साइड ऐसे हमें रखना है। अगर ये फैब्रिक थोड़ा सा एक्स्ट्रा है तो हम नीचे की साइड से कट करेंगे और इसके बैक साइड में हम लाइनिंग का पीस जोड़ेंगे। सीधी साइड है, ऐसे हमें रखना है। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये सिलाई होने के बाद ये एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो हम यहाँ से नीचे की साइड से कट करेंगे। यहाँ से हमें इसे कट करना है। इसके जो बाहर का फैब्रिक है वो हम कट करेंगे। इसे हमने कटिंग किया और इसके बाद ये सीधी साइड दूसरी उसके अपोजिट साइड में रखेंगे और बैक साइड से ये लाइनिंग का पीस यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये सिलाई होने के बाद ये हमें सीधी साइड करना है। सीधी साइड करने के बाद हम यहाँ पर टॉप स्टिच करेंगे और ये फैब्रिक और लाइनिंग हम जोड़ देंगे। दोनों साइड से हमें टॉप स्टिच करना है। ये ऐसे हमने टॉप स्टिच करके फैब्रिक और लाइनिंग जॉइन किया। इसके बाद हम ये 16 इंच की साइड है, ये हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम सेंटर मार्क करेंगे। वैसे ही इसके अपोजिट साइड में सेंटर मार्क करेंगे। यहाँ पर हमें मार्क करना है। इसके बाद हम ये दोनों मार्क मिलाएंगे और दोनों साइड में मार्क करेंगे, यहाँ पर और यहाँ पर। ऐसे हमने चारों साइड, दोनों साइड में मार्क किया है इस तरह से। इसके बाद 16 इंच बाय 14 इंच के ये दो पीस हम लेंगे, दो फैब्रिक के पीस है और दो लाइनिंग के पीसेस। 16 इंच इसकी विड्थ है और 14 इंच इसकी हाइट है।
फैब्रिक और लाइनिंग हम साथ में जोड़ेंगे। ये लाइनिंग की सीधी साइड है, ये हमें इसके बैक साइड में इस तरह से रखना है। ये सीधी साइड है, चारों साइड से हम सिलाई करके जॉइन करेंगे दोनों के ऊपर। इसे हमने जोड़ दिया है। इसके बाद हम उसमें से एक पीस लेंगे। इसके ऊपर हमें सेंटर मार्क करना है। इसका हमने हाफ लिया है और इसका भी हमें सेंटर करना है। इसके बाद सिक्स इंचेस बाय एट इंचेस का एक फैब्रिक का पीस लेंगे। ये एट इंचेस की साइड है और ऐसे हम दोनों साइड से एक एक फोल्ड करेंगे और सेंटर से एक फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम एक सिलाई करेंगे और यहाँ पर एक सिलाई करेंगे। इसे हमने दोनों साइड से एक एक सिलाई करके ये बेल्ट बनाया। इसके ऊपर भी हमने फोल्ड करके सेंटर मार्क किया है। ये हम यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से हमें एक फोल्ड करना है और यहाँ पर एक फोल्ड करके हमें सिलाई करना है। इसे हमने ये बेल्ट जॉइन किया। इसके बाद हम यहाँ पर फोल्ड करके सेंटर मार्क करेंगे। ऐसे में चारों साइड से फोल्ड करके सेंटर मार्क करना है। ये पार्ट हम लेंगे। ये 16 इंच की साइड है। इसके फ्रंट साइड में ये ट्रांसपेरेंट शीट आएगी। तो यहाँ पर हम ये साइड रखेंगे। ये 16 इंच की साइड है, ये हम यहाँ पर रखेंगे। दोनों सेंटर मार्क हम मिलाएंगे। ऐसे हम सिलाई करेंगे। ये यहाँ पर आने के बाद हम दूसरा जो सेंटर मार्क है वो हमें पहले जॉइन करना है। तो ये चारों साइड से सही तरह से बैक बैठेगी। इसके बाद ये दूसरा पीस है वो हम यहाँ पर जोड़ेंगे। इसके ऊपर भी हमने चारों साइड से सेंटर मार्क किया है।
ऐसे हम पहले 16 इंच की साइड जोड़ेंगे। ऐसे हमने ये दोनों साइड जॉइन किए हैं और एक्स्ट्रा अगर फैब्रिक है तो हमें पहले कट करना है। ऐसे हमने कटिंग किया। इसके बाद हम piping लेंगे। ये piping हम इसके ऊपर जोड़ेंगे क्योंकि ये पतला है, इसके ऊपर हमने क्विल्ट नहीं किया है तो ये piping उसमें अच्छी दिखेगी। ये हाफ इंच की piping है। ये piping हम ऐसे जोड़ेंगे, ऐसे हमें piping जोड़ना है। दोनों साइड से हमें piping जोड़ना है और ये piping वन इंच की है। अगर आप क्विल्टेड bag ये बनाते हैं तो ऐसी भी piping आप यूज़ कर सकते हैं। अगर ये जाड़ा फैब्रिक रहेगा क्विल्ट किया हुआ तो आप ये भी लगा सकते हैं। ये ऐसे piping करके हम आएंगे तो यहाँ पर थोड़ी सी हमें एक्स्ट्रा piping रखना है और एक फोल्ड करके हम यहाँ पर इसके ऊपर तक सिलाई करेंगे और लॉक करेंगे। ऐसे हमने दोनों साइड में piping की है। तो ये bag हमारी कंप्लीट हो गई। इस तरह से बहुत सुंदर bag है। इसके बाद हम अंदर के पाउच बनाएंगे। ये पाउच बनाने का पहला तरीका हम देखेंगे। इसके ऊपर हमें नीचे की साइड से हमने ट्रांसपेरेंट शीट जोड़ी है। ये बनाने के लिए हमें 20 इंचेस बाय 15 इंचेस के हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है और एक लाइनिंग का पीस लिया है। 20 इंचेस की हाइट है और 15 इंचेस की विड्थ है। 8 इंचेस बाय 15 इंच इंचेस की हम एक ट्रांसपेरेंट शीट लेंगे।
ये 15 इंच की साइड है तो ऊपर से हमें आठ इंच मार्क करना है, एट इंच हम मार्क करेंगे और मार्किंग के ऊपर हमें कट करना है। इसे हम मार्क करके रखेंगे तो हमें जॉइन करते समय इजी हो जाएगा। और इसके साथ साथ ही हमें लाइनिंग भी कटिंग कटिंग करना है, दोनों को साथ में कटिंग करेंगे। ऐसे हमने कटिंग किया। एक पार्ट हम साइड में रखेंगे। पहले हम ट्रांसपेरेंट शीट लेंगे, सीधी साइड, और plastic sheet के बैक साइड में लाइनिंग हमें रखना है और यहाँ पर हम सिलाई करेंगे। ये हमने सिलाई की। इसके बाद फैब्रिक और लाइनिंग हम साथ में रखेंगे। यहाँ पर हमें टॉप स्टिच करना है और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करके फैब्रिक और लाइनिंग जोड़ देंगे। ऐसे हमने जॉइन किया। इसके बाद ये दूसरा कट किया हुआ पीस हम लेंगे, ये हम यहाँ पर रखेंगे plastic sheet की दूसरी साइड में। सीधी साइड हम प्लास्टिक के ऊपर आएगी वैसे हमें रखना है और नीचे की साइड में लाइनिंग का पीस, और इसी तरह से हम ये पार्ट बनाएंगे। इसे हमने बना लिया है। इसके बाद हम 15 इंचेस की हम zipper लेंगे और ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे। ये 8 इंचेस की साइड है, वहाँ पर हम ये जिप की सीधी साइड रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। सिलाई होने के बाद हमें सिलाई नीचे की साइड में करना है और हम इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे। यहाँ पर हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे हमने टॉप स्टिच किया। इसके बाद हम ये दूसरी साइड जिप की ऊपर की साइड में रखेंगे, ऐसे हमें रखना है।
और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये सिलाई होने के बाद जिप हम सेपरेट करेंगे। सिलाई नीचे की साइड में करना है और यहाँ पर हम टॉप स्टिच करेंगे। इसे हमने टॉप स्टिच किया। ये एट इंच इंचेस की साइड है जो हमने कटिंग किया था। तो ऐसे हम यहाँ से runner डालेंगे। हम runner यहाँ से डालेंगे। ऐसे हमने runner डाला, एक बार हम निकाल देंगे और फिर से डालेंगे। Runner डालने के बाद हमें ये bag उल्टी साइड में करना है। इसके बाद हम ये प्लास्टिक ऐसे फोल्ड करके ये दोनों को साथ में रखेंगे दोनों साइड से, इस तरह से। और runner की साइड हमें ऐसे रखना है। और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये हमने सिलाई की दोनों साइड में। इसके बाद हम ये एक्स्ट्रा अगर सिलाई के बाहर फैब्रिक है तो हम पहले ऐसे कट करेंगे। दोनों साइड से कटिंग होने के बाद हम ये जिप ओपन करेंगे और यहाँ से हमें bag सीधी साइड करना है। ऐसे हम सीधी साइड करेंगे तो ये bag हमारी कंप्लीट हो गई। इसके बाद हम ये दूसरा तरीका देखेंगे पाउच बनाने का। ऊपर की साइड से हमने ट्रांसपेरेंट शीट जोड़ी है। इसके लिए हमने 21 इंचेस बाय 15 इंचेस का एक फैब्रिक का पीस लिया है और एक लाइनिंग का पीस लिया है। 6 इंचेस बाय 15 इंचेस का 6 इंचेस बाय 15 इंचेस की हमने एक ट्रांसपेरेंट शीट ली है। ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे और इसके बैक साइड में हम ये लाइनिंग का पीस रखेंगे। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये सिलाई होने के बाद हम ये लाइनिंग अंदर की तरफ करेंगे।
और यहाँ पर हमें इसे टॉप स्टिच करना है और ये तीनों साइड में हम सिलाई करके फैब्रिक और लाइनिंग जोड़ देंगे। ऐसे हमने जॉइन किया है। इसके बाद हम piping लेंगे और ये piping हमें plastic sheet की ऊपर की साइड में हमें ऐसे जोड़ना है। ऐसे हम जोड़ देंगे। ऐसे हमने ये piping जॉइन की है। 15 इंचेस के हम zipper लेंगे। ये सीधी साइड हमें ऐसे रखना है और यहाँ पर हम सिलाई करके जोड़ेंगे। ऐसे हमने ये जिप जॉइन की है। ऊपर की साइड में हम ये फैब्रिक की ये साइड जोड़ेंगे। ये हमने सिलाई की। इसके बाद हमें जिप सेपरेट करना है। सिलाई नीचे की साइड में करेंगे और टॉप स्टिच करेंगे। इसे हमने टॉप स्टिच किया। इसके बाद हम यहाँ पर ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम runner डालेंगे। Runner हम यहाँ से डालना है और एक बार हम runner निकालेंगे और फिर से डालेंगे। ऐसे हमने runner डाला है। इसके बाद हम उल्टी साइड करेंगे। ऊपर से हमें वन इंच तक छोड़ना है। यहाँ पर भी हम वन इंच तक छोड़ेंगे। Runner की साइड इस तरह से होनी चाहिए और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये हमने सिलाई की। इसके बाद हम यहाँ से ओपन करेंगे और बैक सीधी साइड करेंगे।